Hello friends, welcome to my YouTube channel और आज हम दिसकस करेंगे एक बहुत ही अच्छा partition novel जिसका नाम है बस्ती जो लिखी थी इंतजार हुसेन ने The novel बस्ती was written by इंतजार हुसेन Originally in Urdu, बस्ती is considered as one of the finest works on the theme of partition Novel का title बस्ती उन millions of people के बस्ती को meme करता है जो partition के time उखड गया था बस्ती यानि की हम सबको मालू है एक ऐसी जगा जहां पर एक साथ बहुत से लोग इकठा होके रहते हैं मतलब की एक gathering या फिर एक place जहावर लोग रहते हैं Novel इंडिया पाकिस्तान के बीच हुई partition के दर्दनाग दिनों के बारे में बात करता है ये दिखाता है कि कैसे लोगों को पाकिस्तान नाम के एक खोपसूरत लैंड का illusion दिया गया था जो की एक बहुत ही destructive जगा बन गई बाद में The novel is narrated by its protagonist Zakir Zakir इस वक्त यानि की novel के starting में पाकिस्तान में रह रहा है और professor के तौर पर काम कर रहा है वो partition के दोरान भारत में अपनी homeland चोड़ कर पाकिस्तान चले गए थे present day में वो पाकिस्तान की जो situation है उससे बहुत ही ज़्यादा dissatisfied है और इंडिया में अपने दिनों को याद करता है वो अक्सर अपनी खूबसुरत homeland जो की रूपनगर नाम का एक village था उसके बारे में सोचता है और सोच कर बहुत ही nostalgic हो जाता है तो friends चले मैं आपको थोड़ा सा रूपनगर के बारे में बता देती हूं तो रूपनगर एक खूबसुरत गाउं के रूप में describe किया गया है जो की उट्टर प्रदेश में ही कही situated है ये वो गाउं है जहां सभी लोग बिना किसी problems के harmony और शांती से रहते थे रूपनगर एक fictional place है मतलब ये originally कहीं पर situated नहीं है लेकिन ये village बताती है कि अगर बटवारा यान कि partition नहीं होती तो हिंदू-muslim के बीच का रिष्टा कैसा होता यान कि वो बहुत ही peaceful और harmonious होता भाई-चारे के रूप में हमें दिखाई देता रूपनगर में मंदिर के पास एक जंगल था जंगल के पास मुस्लमानों के लिए एक करबाला भी था यान कि मंदिर भी था और करबाला भी था जो कि हमें symbolize करता है कि हिंदू-muslim के बीच एक बहुत ही friendly relationship exist करता था इंडिया में एक बार क्या हुआ रूपनगर में एक बहुत ही भयानक plague बिमारी फैल गई थी जिसने बहुत सारे लोगों की जान ले ली थी बाद में ये plague बिमारी चला गया था और फिर से situation नॉर्मल सी की तरह आ गई थी और रूपनगर में पहले electricity हुआ नहीं करता था लेकिन जैसा ही innovation होने लगी तो रूपनगर में electricity की शुरुआत भी की गई बहुत सारे बंदर यानि के monkeys बिजली के तारों और खंबों पर खेल रहे थे और उनमें से बहुत से बंदर बिजली का शौक लगने से मर गये थे जाकिर के अबबाजान यानि कि उनके फादर एक ट्रैडिशनल मुस्लिम थे उनका माना ये था कि electricity का यूज करना एक innovation है और ये innovation इसलाम में prohibited है इसलिए जाकिर के पिता ने मस्जिद में बिजली के इस्तमाल का सक्त विरोध किया था और इसलिए वो इलेक्ट्रिशन को बिजली लगाने से रोकने के लिए रोज मस्जिद की जो में केट होती थी वहाँ पर खरे रहते थे हाला कि एक दिन उनकी मा यानि कि जाकिर की दादी की देहान्त हो गया और उन्हें अपने घर जाना पड़ा तब ही अगले दिन जब जाकिर के फादर मस्जीद में गए तो उन्होंने दिखा कि बिजली लगाए गई थी मतलब उस एक दिन में ही अल्रेडी बिजली इंस्टॉल्ड हो गई और तब ही जाकिर के फादर ने रिसाइट किया कि अपने पूर एंटायर लाइफ में वो फिर कभी उस मस्जीद में कदम नहीं रखेंगे अब ये तो हो गया एक ऐसे इंसिदन्ट जो रूप नगर में हुई थी जाकिर के लाइफ में अब आप सुनिए दूसरा इंसिदन्ट बच्पन में जाकिर की खाला जान अपने दो बेटी सबीरा और टाहिरा के साथ उनके घर आती थी जाकिर की सबीरा से गहरी रिलेशन्शिप डेवलप हो गया था जो जल ही दोस्ती से ज्यादा कुछ में बदल गया था वो साथ ही खेलते थे और घंटों तक खेलते रहते थे वो दोनों उन दोनों में एक एट्रेक्शन डेवलप हो गयी थी खलागी जाकिर रुप नगर को चोड़ देता है और व्यासपूर नाम के एक प्लेस में चला जाता है और बाद में अपनी हाईर्स जारीस के लिए मीरत चल जाता है जब वो मीरत चला जाता है तो वो सबीरा के साथ connection खो देता है और जब बहुत सालों के बाद वो व्यासपूर से वापस लोटता है तो सबीरा काफी बड़ी हो गई थी और उसकी जो physical feature से वो भी काफी matured हो चुकी थी मतलब अभी जाकिर उससे पहचान ही नहीं पा रहा था हलकि जाकिर को अभी थोड़ा doubt महसूस होता है कि सबीरा के लिए उसका जो प्यार है क्या वो अभी भी वैसा ही है जैसा childhood में था सबसे पहले जाकिर का परिवार शाम नंगर नाम का एक ताउन में रहते थे वो नए देश में जो freedom की एक feeling थी उसे महसूस कर रहे थे उसका आननद उठा रहे थे उनका मानना था कि पाकिस्तान एक नए holy land है और वहाँ पर जाना उनका हजरत होगा जिसका अर्ठ है कि holy place पर प्रस्थान करना हाला कि धीरे धीरे उसे reality check मिलता है और वो अपने जो फैसले पर पच्चताता है शाम नंगर में ज्यादातर घर सूने थे क्योंकि बहुत से लोग पाकिस्तान में जो हिंडू लोग रहे थे वो सब इंडिया आ चुके थे अपने घर को वैसा चोड़ कर धीरे धीरे हर दिन बहुत सारे लोग यहाँ पर बसने के लिए एंटर कर रहे थे मतलब इंडिया से मुस्लेम्स पाकिस्तान आ रहे थे शाम नंगर के लोगों ने पहले सभी को घर देने में बहुत स्वागत किया और बहुत ही welcoming थे शाम नंगर के जो people थे लेकिन जल ही बहुत situation बहुत जड़ा chaotic हो गई और कोई खाली घर बचा ही नहीं लोग natural resources के लिए लड़ने लगे इस तरह पाकिस्तान में resources को लेकर बहुत से जगड़े होने लगे लोगों के बीच बाद में जाकिर का family दूसरे शहर चला जाता है जिसका नाम तो book में directly कहे पर भी mention नहीं की गई है लेकिन हम ये predict कर सकते हैं कि ये शहर लाहोर है लाहोर में जाकिर ने कई ही सारे दोस्त बनाए थे जिनका नाम थे अफजल, इर्फान, सलामत, अजमल, करामत, etc सारे दोस्त शहर के एक कोनी में जमा हो जाते थे जिसे वो लोग शिराज कहते थे मतलब एक अड़ा टाइप का प्लेस जिसको वो लोग अपना शिराज नाम देकर वहाँ पर gathered होते थे और शिराज में वो लोग आर्ट, लिटरेचर और कई अलग-अलग विशे में बात चीत करते थे धीरे-धीरे पाकिस्तान की स्थिति खराब होती जा रही थी सिवल वार भी हो गया था और लोग बंगलादेश की मुक्ती के लिए लर रहे थे अवजल जो की जाकिर का फ्रेंड था वो मतलब एक रिफॉर्मिस्ट टाइप का बंदा था वो अवजल रिफॉर्म लाना चाहता था और पाकिस्तान को उसकी ओरिजिनल स्थिति में लाना चाहता था मतलब की वो सभी करप्शन और जो भी चल रहा था पाकिस्तान में वो सब खटम करके एक मतलब रामराज्य का इंड आफ सिट्वेशन वो लाना चाहता था हाला कि उनके दोस्तों का मानना था कि ये संभब है ही नहीं ज्यादा से ज्यादा लोग वाइलेंट होते जा रहे थे और वो भारत को क्रश करने के नारे लगा रहे थे जाकिर वार्स में तो विश्वास नहीं करता था और चाहता था कि मानवता की जीत हो रोज उसे अपने रूपनगर के घर की याद आती थी और सोचता था कि क्या होता आगर वो कभी पाकिस्तान आता ही नहीं सरकों पर कर्फियू और पूरी तरह सा सननाता था अलग-अलग प्लेसेस पर प्लेइन्स द्वारा बॉंब गिराए गए ये बहुत ही एक खटरनाक स्थिती बनती जा रही थी लोगों का वहाँ रहना मुश्किल होता जा रहा था जाकिर के बचपन के दोस्त सुरंदर ने उन्हें भारत से एक लेटर लिखा था उन्होंने चिठथी में सबीरा का मेंशन किया और कहा कि वो कभी पाकिस्थाथ गई ही नहीं और डिल्ले में All India Radio में काव कर रही थी जाकिर ये जानकर हैरान हो गया था कि सबीरा ने कभी भी उसकी तरह किसी से भी शादी की ही नहीं मतलब वो सिंगल ही रही जाकिर की मा ने उसे सबीरा को एक चित्थे लिए कहा लेकिन जाकिर नहीं लिखता है और ना ही कभी उससे मिलने के लिए कोई भी कदम उठाता है इस तरह हम देखते हैं कि पार्टिशन के बाद जाकिर और सबीरा फिर कभी एक दूसरे से नहीं मिल सके पाकिस्तान के हालाद बत से बत्तर होते जा रहे थी लोग भागना तो चाहते थे लेकिन ये असंभब था जाकिर के लिए सिट्वेशन से एसकेप करने का एक ही रास्ता था जो कि वो था कि भारत में जो अपनी होम प्लेस थे जो है रूप नगर उसको अपने इमेजिनेशन पर लाना उन सुनहेरे दीनों को याद करके ही वो इस करन्थ सिट्वेशन से एसकेप कर सकता था इसे तरह इस नोवल की एंडिंग हो जाती है एंडिंग में कुछ सिट्वेशन का सुधार तो हमें दिखने को नहीं मिलता है पाकिस्तान के सिट्वेशन वर्स होती जा रही थी और जाकिर एसकेप नहीं कर सकता था फिसिक के लिए लेकिन मेंटेली वो अपने पास्ट पर चला जाता था जिससे उसे रिलीफ मिलता था मतलब यहाँ पर हमको दिखाई देता है कि पास्ट एक रिलीफ का सोर्स बनता जा रहा था जाकिर के लिए तो फ्रेंस हमें इस नोवल से क्या आइडिया मिला कहते हैं कि सोसाइटी का सिट्वेशन सबसे पहले उस ताइम पे लिखी गई लिटरेचर में चलकती है पार्टिशन के वक्त कितनी वाइलन्स और डर्डनाच सिट्वेशन बना था वो हमें बस्ती जैसे कई और नोवल्स पढ़कर समझ में आता है जाकिर ने एक गलत दिसेजन लिया जो उसने फ्लो फ्लो में आके लिया था यानि पाकिस्तान शिफ्ट होने का क्योंकि उस वक्त हड कोई पाकिस्तान की सिर्फ तारीफिक कर रहा था लेकिन वहाँ शिफ्ट होने के बाद ही उसे रियलाईज हुआ कि ये पार्टिशन कितना गलत था पार्टीशन से किसी का भी भला नहीं हुआ, सर्फ पॉलिटिकल लीडर्स का एजेंडा फुल्फिल हुआ था पॉलिटीशन ने लोगों के बीच एक डिस्क्रिमिनिशन पैडा किया था जो लोग पहले भाई-भाई के तरह रहते थे इंडिया में वही लोग एक दूसरे को मारने, काटने की बात करने लगे आज तक पार्टीशन के साइड एफेक्स लोग भुकटते ही जा रहे है तो दोस्तों मुझे आशा है कि आप बस्ती नॉवल को अच्छे से समझ गए होंगे प्लीज मेरे चैनल गाइडिंग लिटरेचर को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिए थेंक यू